नमस्कार दोस्तों, ईश्वर सदैव आपका भला करे और आपकी झोलियाँ ईश्वर के आशीर्वाद से हमेशा भरी रहे। तो दोस्तों, आज बात करेंगे कपूर के बारे में। देखिए, कपूर कपूर के पेड़ में होता है और ये एक उसकी पेड़ की छाल से प्राप्त होने वाला ये एक सामग्री है जो प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला एक रासायनिक यौगिक होता है और ख़ासकर अपनी महक के लिए बहुत ज़्यादा लोकप्रिय है। और इससे जो कपूर का जो ये पेड़ होता है उसके अंदर जो छाल होती है उसके अंदर से ये कपूर निकाल कर इसकी टिक्कियाँ या इसको छोटे-छोटे पीसेस में काट कर गोलियाँ बनाई जाती हैं। प्रकृति में ये टर्पीन पौधे की प्राकृतिक रक्षा प्रणाली का महत्वपूर्ण अंग होते हैं, जिन्हें टर्पीन को मुख्यतः खाया नहीं जाता, अर्थात आप कपूर को खा नहीं सकते हैं, लेकिन इसके इस्तेमाल के अनेक फायदे होते हैं। पारंपरिक और पश्चिमी औषधि प्रणाली में कपूर के औषधि और स्वास्थ्यप्रद गुणों के लिए ही ये बहुत ज़्यादा लोकप्रिय होता जा रहा है। कफ जमने, दर्द, सूजन जैसी कई समस्याओं से राहत देता है कपूर। यहाँ तक कि बहुत सारे अध्ययनों में बात पाई गई है कि त्वचा के जलने और फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने में कपूर बहुत ज़्यादा असरकारी होता है। देखिए, कपूर की जो उत्पत्ति है, जो पैदावार है, वो भारत में, चाइना और जापान में सर्वाधिक होती है, अर्थात जितने भी उष्णकटिबंधीय क्षेत्र हैं वहाँ पर कपूर ज़्यादा पाया जाता है। और इसे ग्लोबल इन्वेसिव स्पीसीज डेटाबेस में एक विषैले पौधे के रूप में सूचित किया गया है क्योंकि इसे खा नहीं सकते हैं। लेकिन एक ऐसा पौधा है, एक सदाबहार पेड़ होता है जो 60 फीट की ऊंचाई तक बढ़ता है। यह पेड़ बहुत तेजी से बढ़ता है और भारत में पाए जाने वाले कपूर के जो वृक्ष होते हैं वो छोटे होते हैं। इनकी पत्तियां ढाई से चार इंच लंबी होती हैं। इनमें छोटे-छोटे सफ़ेद फूल होते हैं और इनका गोल आकार का जो फल होता है वो जामुनी से काले रंग का होता है। देखिए, कपूर सिर्फ एक पेड़ नहीं है बल्कि इसका जो तेल और रासायनिक यौगिक भी है और खासकर रासायनिक यौगिक होने के कारण इसे लेवेंडर, कपूर, तुलसी और रोजमेरी जैसे पौधों के सुगंधित तेल से भी आप इसे मिलाकर इसे यूज़ कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट करता है हमारी बॉडी के लिए। अब आपको सबसे पहले मैं इस वीडियो में ये दिखाऊंगी कि आप असली और नकली कपूर की पहचान कैसे कर सकते हैं। देखिए, जो नकली कपूर होता है वो भुरभुरा होता है, ये मोस्टली फैक्ट्री मेड होता है और आजकल ज़्यादातर लोग ये फैक्ट्री मेड कपूर ही लाते हैं क्योंकि ये सस्ता होता है, टिक्कियों में, छोटे-छोटे गोल टिक्कियों में और इस तरह की डलियों में मिलता है। ये बहुत भुरभुरा होता है और ख़ासकर जब आप इसे जलाएंगे तो बहुत ज़्यादा धुआं निकलता है। लेकिन ये जो असली कपूर होता है वो बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होता है, छोटे-छोटे पीसेस में होता है, मुलायम होता है, भुरभुरा बिल्कुल बहुत ज़्यादा भुरभुरा नहीं होता और इससे भी बड़ी बात है कि जब आप इसे जलाएँगे इसकी सुगंध ही अलग होती है और बहुत कम धुआँ ये करता है। दूसरी बात, इस कपूर को विभिन्न प्रकार के तेलों में मिलाकर इसके जो विशेष औषधीय गुण हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। उसके बारे में मैं इस वीडियो में आपको कुछ विशेष पाँच छः उपाय बताऊंगी कि कैसे आप यूज़ कर सकते हैं और निश्चित रूप से आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। देखिए, जो असली कपूर है वो आप इसे अमेज़ोन से भी मंगा सकते हैं, जिसे भीम सैनी कपूर के नाम से जाना जाता है, और ये मार्केट में भी भीम सैनी कपूर के नाम से भी अवेलेबल है। बाकी जो दुकानों पे जहाँ पे ये मिलते हैं, खासकर पूजा वाली जगहों पे, वहाँ पे आप असली कपूर कहकर ही लीजिए तो ये ज़्यादा बेनिफिट आपको करेगा। क्योंकि जो नकली कपूर होता है उसमें वो बेनिफिट नहीं होता, फिर आप ये कहेंगे कि इसको यूज़ करने के बाद हमें कोई भी बेनिफिट नहीं मिला। देखिए, यदि कहीं आपकी त्वचा जल जाए कहीं भी, तो अगर हल्की सी जल जाती है और हल्का निशान सा पड़ जाता है, आपको कुछ नहीं करना है। आपको जो एक्स्ट्रा वर्जिन आपका नारियल का तेल आता है उसमें आप कपूर की चार पांच देसी कपूर की, शुद्ध कपूर की डलियां डाल दें और फिर उस जगह पे जहाँ पर भी घाव या जलन हो रही है वहाँ आपको डेली इसको हल्का हल्का लगाना है। और जब आप डेली इसे करेंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव यूज़ होता है। एक तो ये जलन को काम करता है और दूसरा जो जले के जो निशान होते हैं वो नहीं पड़ते और त्वचा खराब नहीं होती है। इसके अलावा बालों के लिए बहुत बेस्ट यूज़ होता है। देखिए, मैं खुद दिल्ली एनसीआर में रहती हूँ और यहाँ पे चूँकि जो सोसाइटीज़ होती हैं वहाँ पे जो पानी होता है वो एक साथ एक टंकी से स्टोर होके आता है और फिर हम उसको ही सब घरों में, सारे फ्लैट्स में वो यूज़ होता है। तो क्या होता है कि उसमें वो कुछ दवाइयाँ मिलाते हैं जिसकी वजह से हेयर फॉल बहुत होता है। तो मैंने इसको खुद करके देखा है कि मैंने एक्स्ट्रा जो वर्जिन नारियल का तेल आता है उसमें मैंने कपूर की, देशी कपूर की टुकड़े डालकर चार से पाँच, और मैं इसे धूप में रख देती हूँ। और चार पाँच दिन के बाद जब ये पूरी तरह से इसमें मेल्ट हो जाता है, उसके बाद जब मैंने इसे लगाना शुरू कर दिया, एक तो सबसे बड़ी बात है कि बालों के झड़ने में बहुत कमी आई, बाल अब घने भी लगते हैं। और दूसरी बात, सबसे बड़ी बात है कि इचिंग की प्रॉब्लम हो जाती थी इस तरह के हार्ड वाटर से, तो उसमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट करता है। और ये चीज़ केवल मैं ही नहीं वरन बहुत सारे वैज्ञानिक शोधों में भी यूज़ हो चुकी है। क्योंकि नारियल के तेल में खुद बहुत ज़्यादा कंडीशनर की क्वालिटी होती है। एक तो रूसी को कम करता है और साथ ही साथ यदि आप इसे, यदि रूसी आपको ज़्यादा है, डैंड्रफ ज़्यादा है, तो नहाने से पहले आप एक दो चम्मच इसी तेल में एक दो चम्मच आप नींबू मिला लें और उसके बाद आप अपने बालों में लगाएं। निश्चित रूप से आपके हेयर फॉल में और रूसी में आपको बहुत कमी देखने को मिलेगी।
इसके अलावा यदि आपको जोड़ों के दर्द की प्रॉब्लम है और मांसपेशियों के आसपास आपको खिंचाव या दर्द महसूस होता है, खासकर एक्सरसाइज के बाद भी यदि आपको ऐसी प्रॉब्लम आती है तो आप चूँकि कपूर के तेल में एक वार्मिंग सेंसेशन होता है जो नसों को, को जो विचलन होता है जिसे डिसेंसिटाइजेशन कहते हैं, उसको क्रिएट करती है और आपको दर्द में राहत देती है। और खास ही खास यदि ऐठन हो रही है किसी भी बॉडी के पार्ट में तो आप इसको कर सकते हैं कि तिल के तेल में आप कपूर को मिक्स करें और उसके बाद आप इस तिल के तेल को अपने जोड़ों पे मलहम के जैसा लगाएं। मतलब आपको इसमें कपूर की मात्रा जो है वो ज़्यादा रखनी है और इसे मलहम की तरह यूज़ करना है। ये बहुत ज़्यादा बेनिफिट देगी आपके जोड़ों के दर्द में। इसके अलावा यदि आप कपूर का प्रयोग एक नेचुरल मॉस्किटो रैपेलेंट के रूप में कर सकते हैं। देखिए आजकल हम लोग रैपेलेंट तो यूज़ करते हैं क्योंकि मच्छर बहुत हैं, लेकिन पता आपको कि इनके साइड इफ़ेक्ट्स बहुत होते हैं, बहुत ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं, हमें पता नहीं चलते। वैज्ञानिक शोधों में भी ये चीज़ें प्रूव हो चुकी हैं। इसके लिए आप, वैसे मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है कि आप नेचुरल तरीके से मच्छरों को कैसे भगा सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि यदि आप सिर्फ एक छोटा सा कपूर भी सोने से पहले या शाम के समय अपने घर के कोने में कपूर का एक टैबलेट, मतलब जो देशी कपूर होता है उसको जला देते हैं, खासकर दो चार नीम की सूखी पत्तियों के साथ जला दें तो तुरंत जो मच्छर होते हैं ना वो भाग जाते हैं। तो इससे बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। और ख़ासकर यदि आपकी त्वचा पर यदि आप चाहते हैं कि मच्छर ना काटे, और चूँकि गर्मियों का दिन आ रहा है, बहुत सारे लोग छत पे भी सोते हैं, तो आप वही नारियल का तेल जो मैंने आपको बताया कि नारियल के तेल में आपको देशी कपूर डाल के धूप में छोड़ देना है, उसी नारियल के तेल को थोड़ा-थोड़ा आप लेकर अपनी पूरी बॉडी पे लगा लें। इतना नेचुरल वर्क करता है ये, मच्छर तो बिल्कुल पास आते नहीं है और बॉडी भी बिल्कुल आपकी स्मूथ हो जाती है, स्किन बिल्कुल अच्छी रहती है। इसके अलावा छोटे-छोटे दाने, दाग, खुजली, ये भी इस तेल को यूज़ करने से ख़त्म हो जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि इस देशी कपूर का बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट है। और ख़ासकर यदि आप जो एक्स्ट्रा वर्जिन यदि आपको मिल जाए नारियल का तेल और तिल का तेल भी यदि आप एक्स्ट्रा वर्जिन यूज़ करें, देखिए जितनी शुद्ध चीज़ें यूज़ करेंगे उसका बेनिफिट उतना ही ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि जितनी भी केमिकल वाली चीज़ें हैं, जितनी भी नकली चीज़ें हैं, उनका उतना बेनिफिट नहीं दिखता, उसमें थोड़े ही गुण होते हैं। तो कोशिश करें कि ओरिजिनल चीज़ को यूज़ करें, निश्चित रूप से आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। इसके अलावा आप इस चीज़ का ध्यान रखें जब भी कपूर का यूज़ करें, एक तो कपूर का जो तेल आता है उसको डायरेक्टली कभी भी अपनी बॉडी पे नहीं लगाना होता है। कितनी बार कंसंट्रेटेड कपूर के तेल भी आते हैं, इन्हें आपको डायरेक्टली नहीं लगाना क्योंकि इससे त्वचा में जलन हो सकती है। यदि आपको कोई भी कपूर का तेल भी मिले तो भी आपको किसी अन्य तेल के साथ मिक्स करके मिलाना है। और सबसे बेस्ट रहेगा कि आप कपूर को लेकर इसे तेल में मिलाकर दो चार दिन के लिए धूप में छोड़ दीजिए। नेचुरल औषधि का काम करता है आपकी बॉडी के लिए। इसके अलावा कपूर को कभी भी कोशिश करें कि कोई भी मौखिक रूप से ना ले, अर्थात मुंह से कभी भी इसे और ओरली नहीं लेना, क्योंकि इसमें जहरीले पदार्थ पाए जाते हैं। ध्यान रखें कि कपूर को खाना नहीं है। जब आप इस बात का ध्यान रखेंगे, ये आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है कि आपको किसी भी रूप में कपूर का सेवन ओरली नहीं करना है। इसको सिर्फ आपको सुपरफिशियली किसी तेल में मिलाने के बाद ही आपको इसका यूज़ करना है। तो दोस्तों, आशा करती हूँ आपको हमारी आज की दी हुई जानकारी पसंद आई होगी। ऐसे ही रोचक जानकारियों के साथ कपूर से जुड़े और भी घरेलू उपयोगी नुस्खे जो हैं वो मैं आपको अन्य वीडियो में बताऊंगी। तो फिर मिलते हैं, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।